नमस्कार दोस्तों, मैं रेनू आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि पशुपति व्रत के क्या नियम होते हैं, वो कौन से नियम होते हैं जिनके बिना पशुपति व्रत पूरा नहीं माना जाता है। हम जब भी कोई व्रत करते हैं, पूजा करते हैं, तो उस व्रत के कुछ नियम होते हैं, कुछ विधि होती है। अगर हम उसी विधि अनुसार और नियमों के अनुसार उस व्रत को पूर्ण करते हैं तभी हमारा वह व्रत सफल माना जाता है। तो इसलिए यह आवश्यक होता है कि हम जो भी व्रत कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो हमें उसकी विधि और नियमों के बारे में जानना आवश्यक होना चाहिए, तभी वह हमारा व्रत पूर्ण होगा, सफल होगा और हमें उसका पूरा फल मिलेगा। तो आइए जान लेते हैं कौन से नियम हैं पशुपति व्रत के। व्रत का जो पहला नियम होता है वो होता है संकल्प। फिर वो चाहे कोई भी व्रत हो, हम जब भी कोई व्रत करते हैं तो संकल्प के साथ ही करते हैं। तो इस व्रत का भी पहला नियम है संकल्प। सबसे पहले आपको संकल्प लेना होता है कि आप कितने दिन का व्रत करना चाह रहे हैं। वैसे तो इस व्रत के कोई नियम नहीं है, आप अपने क्षमता के अनुसार जितने व्रत आप कर सकते हैं उतने व्रत का आप संकल्प ले सकते हैं, लेकिन कम से कम ये व्रत पाँच दिनों का किया जाता है। तो कम से कम पाँच दिनों के सोमवार का संकल्प इस व्रत का पहला नियम है। इस व्रत का दूसरा नियम है कि इस व्रत में शुद्धता और पवित्रता का बहुत ही ध्यान रखा जाता है। तो इसलिए जब भी आप इस व्रत को करना शुरू कर रहे हैं, जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया, यह व्रत सोमवार के दिन किया जाता है, क्योंकि यह व्रत भोलेनाथ के पशुपतिनाथ स्वरूप को ध्यान में रखकर किया जाता है। तो इसलिए इस व्रत को भी हम सोमवार को करते हैं। तो आप जिस भी सोमवार से इस व्रत की शुरुआत कर रहे हैं उससे एक दिन पहले सूर्यास्त के बाद से ही आपको तामसिक भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए, जैसे कि मांस, मदिरा, मछली, अंडा। इसी के साथ साथ अगर आप शादीशुदा हैं तो आपको ब्रह्मचर्य का भी पालन करना चाहिए, तभी आप दूसरे दिन सोमवार को इस व्रत को करेंगे तो आपका व्रत सफल होगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि व्रत से एक दिन पहले ही अपनी शुद्धता का विशेष ध्यान रखें। इस व्रत का तीसरा नियम है कि इस व्रत में दोनों समय पूजा की जाती है। बाबा भोलेनाथ का हम जो भी व्रत करते हैं उसमें दोनों समय की पूजा का महत्व होता है। एक तो हमें सुबह ही स्नान आदि से निर्वत होकर स्वच्छ होकर सुबह ही पूजा कर लेनी चाहिए, और दूसरा शिव पूजा में प्रदोष काल की पूजा का बहुत ही महत्व होता है, यानी शाम का समय सूर्यास्त से एक घंटा पहले और एक घंटा बाद का समय प्रदोष काल कहलाता है। तो शिव पूजा में प्रदोष काल की पूजा का विशेष महत्व होता है। तो शाम की पूजा इस व्रत में बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। तो इसलिए इस व्रत में दोनों समय की पूजा करना अनिवार्य है। इसी के साथ हमारा अगला नियम है कि पशुपतिनाथ व्रत में पूजा मंदिर में करेंगे तो अधिक फलदायी होगा, क्योंकि इस व्रत में शिवलिंग की पूजा का विशेष महत्व होता है और हर कोई अपने घर में शिवलिंग नहीं रखता है। तो इसलिए इस व्रत में मंदिर में पूजा करना लाभकारी होता है, अधिक फलदायी होता है। और यह भी कहा जाता है कि जब हम प्राण प्रतिष्ठित मूर्तियों, प्रतिमाओं के सामने पूजन करते हैं तो उसकी सफल होने के चांस अधिक होते हैं। तो इसलिए इस व्रत में मंदिर में पूजा करने का विधान है। इसी के साथ अगला नियम है कि इस व्रत की पूजा हम भगवान भोलेनाथ के पशुपतिनाथ स्वरूप को ध्यान में रखकर करते हैं। पशुपतिनाथ अर्थात पशुओं के नाथ, जो कि भगवान भोलेनाथ के ही एक स्वरूप हैं। तो हम पूजा तो भगवान भोलेनाथ की करते हैं, लेकिन हम ध्यान में पशुपतिनाथ का ही करते हैं। तो यह भी इस पूजा का, इस व्रत का एक नियम है। इसी के साथ हमारा अगला नियम है कि इस व्रत में केवल मीठा और फलाहार किया जाता है। इस व्रत में अन्न और नमक का सेवन बिल्कुल भी नहीं किया जाता है, फिर चाहे वो व्रत वाला सेंधा नमक ही क्यों ना हो। इस व्रत में केवल हमें दूध से बनी मीठी चीज़ें या फिर फलाहार ही ग्रहण करनी चाहिए। अन्न और नमक अगले दिन व्रत खोलने के बाद ही ग्रहण किया जाता है। इसी के साथ हमारा अगला नियम है, इस व्रत में 108 बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाने का विधान होता है। इस तरह से अगर आप करते हैं तो आपका व्रत बहुत ही अधिक फलदायी होता है और शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, अगर आपको 108 बेलपत्र मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर किसी वजह से नहीं मिल पाते हैं तो आप उससे कम बेलपत्र भी लेकर भगवान भोलेनाथ को बार-बार चढ़ा सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते होंगे कि बेलपत्र कभी बासी और बेकार नहीं होता है। आप उन्हीं बेलपत्र को धोकर पवित्र कर बार-बार शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं। इस व्रत का अगला नियम है, चार सोमवार पूरे हो जाने के बाद पांचवें सोमवार को ही शाम को हमें व्रत का उद्यापन करना होता है।
हर व्रतों की तरह इस व्रत में भी उद्यापन ज़रूरी होता है। जब हम संकल्प के साथ व्रत करते हैं, जितने संकल्प हमने लिए होते हैं तो उसका अगले दिन हमें व्रत का उद्यापन भी ज़रूर करना होता है। बिना उद्यापन के व्रत पूर्ण नहीं माना जाता है और उसका फल भी हमें नहीं मिलता है। तो व्रत का उद्यापन भी अवश्य करें। व्रत के उद्यापन में ब्राह्मणों को दान देना भी इस व्रत का एक नियम है। आप अपनी क्षमता के अनुसार उद्यापन के बाद किसी ब्राह्मण या मंदिर के पुजारी, अगर दोनों में से कोई भी ना मिले तो किसी ज़रूरतमंद को दक्षिणा ज़रूर दें। जो भी आप पे संभव हो वो आप अवश्य दान करें। इसी के साथ व्रत का अगला नियम है कि इस व्रत में पूरे दिन आपको भगवान का ध्यान करना है, सोना नहीं है। वैसे यह बात हर व्रत में लागू होती है कि जब भी हम कोई व्रत करते हैं तो उस व्रत में हमें दिन में सोना नहीं चाहिए। उस व्रत में हमें दिन भर भगवान का ध्यान लगाना चाहिए। आपको भगवान भोलेनाथ का जो भी मंत्र आता है आप उसका जप करते रहें, भगवान को याद करते रहें। अगर आपको कोई भी मंत्र नहीं आता तो आप ओम नमः शिवाय का ही जाप करते रहें, लेकिन भगवान को याद करते रहें, सोए ना। इसी के साथ व्रत का अगला नियम है कि इस व्रत में शाम की पूजा में आपको घी के छः दीपक और भगवान भोलेनाथ के लिए घर से बना हुआ भोग अवश्य लेकर जाना है, जिसके आपको तीन भाग करने हैं। दो भाग आपको भोलेनाथ पर चढ़ाने हैं और एक भाग स्वयं के लिए रखना है। तो इस व्रत में घी के छः दीपक और भगवान भोलेनाथ के भोग बनाने का भी नियम है। इसी के साथ व्रत का अगला नियम है, अगर आप चाहते हैं कि आपका व्रत शीघ्र ही पूरा हो, आपको आपके व्रत का पूरा फल मिले, तो पूजा पाठ के साथ साथ यह भी आवश्यक होता है कि आप उस दिन किसी पर क्रोध ना करें, शांत रहें, मन को शांत रखें, भगवान का भजन करते रहें, किसी की ईर्ष्या ना करें, किसी को बुरा भला ना कहें, किसी का अनादर ना करें। तो ये भी इस व्रत का एक नियम है और ज़्यादातर हर व्रत में यह नियम लागू होता है, क्योंकि जिस दिन हम भगवान का भजन करते हैं उस दिन आवश्यक होता है कि हम मन को शांत रखें और भगवान का भजन करते रहें, किसी की चुगली, किसी की बुराई, किसी का क्रोध ना करें।
तो यही थे वो कुछ नियम जो पशुपतिनाथ व्रत में आवश्यक होते हैं, मान्य होते हैं। और अगर आप विधिवत विधि के साथ और इन नियमों के साथ पशुपतिनाथ व्रत को करते हैं तो सिर्फ पाँच सोमवार में ही आपकी जो भी मनोकामना होती है, जैसी भी मनोकामना होती है, भगवान भोलेनाथ उसे अवश्य पूर्ण करते हैं। अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप इस एक आप एक बार इस व्रत को करके देखें और भोलेनाथ का चमत्कार स्वयं देखें। तो आशा है मेरी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। भगवान भोलेनाथ आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें। तो बोलिए ओम नमः शिवाय।